कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों? मुझे पता है कि परीक्षा बहुत ही ज़्यादा नज़दीक आ गई है और अब घबराहट बढ़ रही है। तो इस विषय में अभीप्सा की टीम आपकी मदद कैसे करेगी, इस बारे में सोचने से पहले आप बस बिल्कुल ये समझ लीजिए कि परीक्षाओं की अंतिम स्थिति आ गई है। कक्षा ग्यारहवीं, बारहवीं, कक्षा बारहवीं, कक्षा दसवीं दोनों बोर्ड के लिए हम परीक्षाओं की तैयारी करवा रहे हैं और एडिशनल मटेरियल यानी कि जैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए, माइंड मैप हो गए, ये सारी चीज़ें आपको हमारे एप्लीकेशन में मिलेगी। तो आज हम क्या करने वाले हैं भाई, ये चैप्टर तो हम लोगों ने पढ़ लिया है ना। जितने लोग जो है हमसे लगातार जो है यूट्यूब के माध्यम से या हमारे एप्लीकेशन के माध्यम से जुड़े रहे हैं उनको पता होगा कि हम लोगों ने ये पढ़ाई तो कर ली है, लेकिन आज जो है फिर से ये चैप्टर यहाँ पर नज़र क्यों आ रहा है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर हमको अंक मिलने वाले हैं फोर्टीन और चौदह अंकों की तैयारी हम जो है एक बार बिना दोबारा देखे तो छोड़ नहीं सकते। तो तैयार हो जाइए, अपनी सीट की पेटी बांध लीजिए। आज हम करने वाले हैं पूरा चैप्टर एक ही शॉट में कंप्लीट। हम यहाँ पर हर वो इम्पोर्टेंट टॉपिक देखेंगे, हर वो इम्पोर्टेंट चीज़ें देखेंगे जिसका असर आपकी परीक्षाओं में पड़ सकता है। ये वीडियो लंबी हो सकती है, इसलिए आप पूरी तैयारी से बैठें। आप एक ही सिलसिलेवार जो है पढ़ना मेरे साथ चालू करेंगे और ये चैप्टर हम कंप्लीट कर लेंगे। तो ये चैप्टर कौन सा, किरण प्रकाशिकी। उसके बाद में जो है वेव ऑप्टिक्स यानी कि तरंग प्रकाशिकी हम इसके बाद वाले चैप्टर में देखेंगे। चौदह नंबर मिलने वाले हैं, इसलिए तैयार रहिए। चलिए देखते हैं, हम लोगों ने परावर्तन के बारे में पढ़ने से पहले क्या किया था। हम लोगों ने कुछ कैटेगरीज बनाई थी और वो कैटेगरीज कैसी थी, हम लोगों ने कैटेगरीज बनाई थी कि पदार्थ जो है वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है पारदर्शी, दूसरा होता है पार पारभासी और तीसरा होता है अपारदर्शी। इसमें से पारदर्शी वह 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 मटेरियल है या वह पदार्थ है जिसमें से प्रकाश की प्रकाश जो है सीधी रेखा में आ जा सकता है। ऐसी स्थिति में हम लोगों ने क्या डिसाइड किया था, ऐसी स्थिति में हम लोगों ने डिसाइड किया था कि इसे ही हम क्या बोल देंगे, इसे ही हम माध्यम पुकार सकते हैं। इसके अलावा अपारदर्शी वो सारी वस्तुएं हैं जिससे प्रकाश टकराता है और उसके बाद में अपने ही अपने ही माध्यम में वापस लौट जाता है। चलिए अब यहाँ पर जो है परावर्तन किसे कहते हैं। परावर्तन एक ऐसी घटना है जब किसी एक माध्यम से चलती हुई प्रकाश की किरण किसी अपारदर्शी वस्तु से टकराती है और वापस अपने ही माध्यम में लौट जाती है। परावर्तन जो है दो प्रकार का होता है। पहला परावर्तन जिसमें आपतित जितनी भी किरणें हैं वो परावर्तन के पश्चात में जो है एक दूसरे, यदि सबकी सब किरणें समांतर आपतित हों तो परावर्तन के पश्चात सारी किरणें परावर्तित भी जो है एक दूसरे के समांतर होगी। इसे हम नियमित परावर्तन कहेंगे। नियमित परावर्तन के बाद में अनियमित परावर्तन की स्थिति आती है, जिसमें समांतर आपतित किरणें परावर्तन के पश्चात जो है अलग-अलग दिशाओं में फैल जाती हैं। इसे विसरित परावर्तन भी कहते हैं। ये देखने के बाद में हम लोगों ने परावर्तन के कुछ नियम देखने चाहे थे। हम लोगों ने देखा था कि जो है आ, हम एक तल की कल्पना करते हैं और इस तल को जो है हम परावर्तक सतह बोलते हैं। इस तल से लंबवत जो है हम रेखा खींचते हैं और इस रेखा से जो है आपतित किरण जो है इस प्रकार से हमें दिखाई देगी। इसका नाम, इसका किरण आई हो गया और परावर्तित किरण हमें इस प्रकार दिखाई देगी, ये ये जो है आर हो गया। आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के सदैव बराबर होता है, पहला नियम। दूसरा, आपतित किरण अभिलंब, परावर्तित किरण और तल का वह बिंदु जहां पर परावर्तन हो रहा है, ये सारी ये सारी चीज़ें एक ही सतह पर होती हैं। इसके अलावा हम लोगों ने एक एडिशनल जो है नियम जोड़ा था कि आ, आपतन कोण और परावर्तन कोण सदैव कहाँ से नापे जाते हैं, अभिलंब से नापे जाते हैं। इस प्रकार से हम लोगों ने परावर्तन के नियम देखे। समतल दर्पण से परावर्तन की एक स्थिति हम यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर वस्तु रखी हुई है, एक सीधी रेखा जो है यहाँ पर गई और ये वापस अपने रास्ते में टकरा कर आ गई, क्योंकि नब्बे अंश का कोण बन रहा था, यानी कि यह शून्य अंश बना रहा था किससे, आपके अभिलंब से, तो इसलिए जो है ये किरण वापस लौट गई। उसके बाद में जो है एक किरण जो है इस प्रकार आती है, ये हो जाता है कोण आई और ये कोण हो जाता है कोण आर. और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस किरण को देखकर ऐसा लगता है कि ये इस बिंदु से आ रही है, इसलिए यहाँ पर प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है। प्रतिबिंब के बनने की स्थिति में हमारे पास में दो प्रकार के प्रतिबिंब होते हैं। पहला प्रतिबिंब होता है जिसे हम वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं और दूसरा जो आभासी प्रतिबिंब होता है। यहाँ पर हम आभासी प्रतिबिंब देख रहे हैं क्योंकि यहाँ पर वास्तव में किरणें एक दूसरे से टकरा नहीं रही हैं, बल्कि किसी एक बिंदु से आती हुई प्रतीत होती हैं। उसके अलावा जो है वास्तविक प्रतिबिंब ऐसा प्रतिबिंब होता है जिसे हम जो है दो किरणों के टकराने पर एक किसी निश्चित बिंदु पर प्राप्त कर सकते हैं। आभासी किरण सदैव दर्पण के पीछे बनता है और इसे हम पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते, जबकि वास्तविक प्रतिबिंब सदैव दर्पण के सामने बनता है और उसे किसी पर्दे पर पकड़ पाना संभव होता है। ठीक है, वास्तविक प्रतिबिंब जो है वह उल्टा बनता है और आभासी प्रतिबिंब सदैव सीधा भी बनता है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी। अब बनते हैं दर्पण का जो है घूमना। एक दर्पण है, उसे यदि हम लोगों ने थीटा डिग्री कोण पर घुमाया तो यदि हम जो है आपतित आपतन के कोण या आपतित किरण को डिस्टर्ब ना करें तो परावर्तित किरण जो है अपने मूल पथ से दो थीटा डिग्री कोण में घूम जाती है। ये चीज़ हम लोगों ने देखा। इसके बाद में हम लोगों ने देखा कि नत दर्पण यानी कि एक दूसरे के ऊपर झुके हुए जो दर्पण होते हैं उनमें बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या जो है एक से अधिक हो सकती है। और ऐसी स्थिति में हमारे पास में एक सूत्र होना चाहिए जिससे हम ज्ञात कर सकें कि कुल मिला के कितने प्रतिबिंब बन रहे हैं। इसके लिए यह सूत्र है n बराबर तीन सौ बटा थीटा, जहाँ पर थीटा जो है वो नति कोण है और 360 जो है यह कोण है, ठीक है। तो n क्या है, कुल कुल मिला के बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या। जैसे कि अगर हम लोग देखें कि यदि 90 अंश के कोण पर जो है दोनों आ, दोनों दर्पण जो है झुके हुए हों तो ऐसी स्थिति में 360 बटा नब्बे और यहाँ पर हमको मिल जाता है नौ चौके छत्तीस, तो कुल मिला के चार प्रतिबिंब हमें दिखाई देंगे। इस प्रकार से देखने के बाद में हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर प्रतिबिंबों की संख्या जो है, यदि n सम संख्या है, 90 जो है एक सम संख्या है, तो यहाँ पर ऋण एक करने से तीन आएगा। और आप यहाँ देख सकते हैं कि मूल प्रतिबिंब जो है यहाँ पर वस्तु और उसके कुल मिला के तीन प्रतिबिंब बन रहे हैं। इसके बाद में हमको गोलीय दर्पण के बारे में जानना है। हम लोगों ने समतल दर्पण देखा, उसके थ्रू जो है हम लोगों ने ये निर्धारित किया कि परावर्तन के नियम क्या हैं। अब गोलीय दर्पण देख रहे हैं, किसी गोले को यदि हम काटें तो दो प्रकार के प्रतिबिंब बन, मतलब दो प्रकार के दर्पण बन सकते हैं। यदि हम आंतरिक हिस्से पर आंतरिक हिस्से पर पॉलिश चढ़ा दें तो इससे जो है बाह बाह्य चमकीला चमकीली सतह मिलती है, इसे हम उत्तल दर्पण कहते हैं। जबकि यदि हम जो है बाहर से जो है अगर कोई चमकीली पॉलिश लगा दें तो अंदर हमें जो है परावर्तक सतह मिलती है, जिसे हम अवतल दर्पण कहते हैं। इसके कुल मिला के कुछ मुख्य पार्ट है। पहला है ध्रुव। ध्रुव का मतलब होता है कि ये दर्पण है, दर्पण का जो ज्योग्राफिक सेंटर होता है, यानी कि दर्पण का जो अपना केंद्र होता है, उसे जो है हम क्या कहेंगे, ध्रुव कहेंगे। द्वारक जो है ये लंबाई है जिसको ए ए डैश से दर्शाया जा सकता है, और ये बताता है कि कुल मिला के दर्पण कितना बड़ा है, तो वो कितने प्रकाश को अपने अंदर आने के लिए अलाउ करता है। केंद्र जो है वह केंद्र है जिस गोले से इसे काटा गया है, इसे हम सी से प्रदर्शित करते हैं। केंद्र और ध्रुव के बीच की जो मध्य दूरी है उसे हम फोकस दूरी कहते हैं, और उस बिंदु को हम फो, फोकस बिंदु के नाम से प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद में जो है ऐसी रेखा जो जो ध्रुव को, केंद्र, वक्रता केंद्र को और फोकस बिंदु को तीनों को मिला ले, ऐसी रेखा को हम मुख्य अक्ष बोलते हैं, मुख्य अक्ष। अब जो है यहाँ पर हम लोगों को कुछ नियम देखने हैं। यदि स्रोत अनंत दूरी पर हो तो वह आपतित किरणों को एक दूसरे के समांतर ही भेजेगा। दूसरा नियम क्या है, मुख्य अक्ष से समांतर आपतित किरण परावर्तन के बाद फोकस बिंदु से होकर गुजरती है। ये आपका दर्पण हो गया, और यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये अवतल दर्पण है, आपतित किरण मुख्य अक्ष के समांतर है, तो परावर्तन के पश्चात वह फोकस से होकर गुजरेगी। दूसरा नियम क्या है कि यदि फोकस से होकर गुजरने वाली किरण हमें दिखाई देती है तो परावर्तन के पश्चात कहाँ से होकर जाएगी, वह परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर होकर जाएगी। अगला नियम है केंद्र के बिंदु से होकर गुजरने वाली रेखा, क्योंकि जो है हमेशा इस सतह पर 90 अंश का कोण बनाएगी। ये कैसे पता चला, हम यहाँ पर स्पर्श रेखा बनाते हैं और उससे 90 अंश का कोण बनाता हुआ जो है हमको त्रिज्या दिखाई देती है। तो उस केंद्र से होकर गुजरने वाली रेखा जो है मतलब किरण जो है वह प्रकाश के परावर्तन के पश्चात वापस अपनी ही दिशा में लौट जाती है। इन सबको उपयोग करके जो है जब हम रेखा चित्र बनाते हैं तो इन रेखा चित्रों को जो है आपके एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि आपतित किरणें हैं और ये मतलब यह दर्पण है और इस दर्पण से जो है आपको परावर्तन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपतित किरणें जो है इस प्रकार से प्रतिबिंब बना रही हैं कि वह फोकस बिंदु पर जाता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसके बाद में जो है उत्तल दर्पण के सम्मुख वस्तु की स्थिति जो है हम अलग-अलग तरीके से रखते हैं। एक उत्तल दर्पण के सामने हमने मोमबत्ती रखी हुई है, इससे एक प्रकाश की किरण समांतर जाएगी जो परावर्तन के पश्चात फोकस बिंदु से आते हुए प्रतीत होती है। दूसरी एक किरण जो है वह केंद्र की दिशा में जाएगी और वापस ही अपने रास्ते में टकराकर लौट जाएगी। यहाँ पर एक आभासी प्रतिबिंब बन रहा है जो हमें हमेशा छोटा बनता है और सीधा बनता है, ठीक है। अब आपसे यहाँ पर प्रश्न क्या पूछा जाता है कि अगर अवतल दर्पण के सामने कोई वस्तु रखी जाए तो प्रतिबिंब कैसा बनता है, बताइए, ठीक है। अगली देखिए, चिन्ह परिपाटी का मतलब ये होता है कि किसी भी दर्पण से जो है जब हम वस्तु की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति, ये सारी चीज़ें नापते हैं तो उसके लिए जो है हमें सदैव जो है इसके ध्रुव से जो है नाप मापन करना होता है। मुख्य अक्ष के ऊपर या फिर ध्रुव के दाईं ओर जो है जाने वाली सारी रेखाएं वो धनात्मक होती हैं, जबकि ध्रुव के मुख्य अक्ष के नीचे और ध्रुव के बाईं ओर की सारी रेखाएं ऋणात्मक होती हैं, सारी दूरियां ऋणात्मक होती हैं। यदि हम यहाँ पर ऑब्जेक्ट रख देते हैं तो ये दूरी जो है, क्योंकि ध्रुव से नापी जाएगी तो ये दूरी जो है वस्तु की दूरी कहलाएगी और ये सदैव ऋणात्मक रहेगी। इसके बाद में हम दर्पण सूत्र की बात कर लेते हैं। दर्पण सूत्र में हमको दर्पण सूत्र पता है एक बटा वी धन एक बटा यू बराबर एक बटा एफ, और इससे जुड़े हुए प्रश्न जो है आपकी परीक्षा में आंकिक प्रश्नों के रूप में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप लोगों ने सारी चीज़ें देखी। वस्तु की दूरी को u बोलते हैं, प्रतिबिंब की दूरी को v बोलते हैं, फोकस दूरी f है। यहाँ पर एक और जो है r बराबर टू एफ, आर बराबर टू एफ या फिर f बराबर आर बटा दो, ये भी जो है हमको इस सूत्र में शामिल कर लेना चाहिए। और उसके बाद में जो है आवर्धन क्षमता, मतलब वस्तु के मुकाबले प्रतिबिंब कितना बड़ा या छोटा है उसे उसका आवर्धन कहते हैं। और इसके लिए हमारे पास में सूत्र है m बराबर u बटा वी या फिर हम बोल सकते हैं एच आई बटा एच ओ। यहाँ पर यदि आपको जो है m ऋणात्मक मिले तो इसका मतलब ये है, यदि आपको यहाँ पर m ऋणात्मक मिले तो इसका मतलब ये है कि प्रतिबिंब जो है वह आभासी है, और m यदि धनात्मक मिलता है तो आपको मिलेगा प्रतिबिंब वास्तविक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। इसके बाद में हम लोगों ने बातें की थी अपवर्तन क्या होता है, तो इसके बारे में जो है हम थोड़ी सी और बात कर लेते हैं अगले वीडियो में।